नमस्कार, मैं Dr Ashish Arya MBBS। आज हम बात करेंगे dengue बीमारी के बारे में। Dengue बीमारी एक वायरस के कारण होती है और ये बीमारी मच्छरों के द्वारा फैलती है। ये बीमारी अधिकतर जुलाई से नवंबर के महीने के बीच में होती है। हमें बुखार dengue बीमारी के कारण आ रहा हो या कोई दूसरी बीमारी के कारण आ रहा हो, डॉक्टर के पास सही समय पर पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। Dengue बीमारी में जो लोग हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं उसका सबसे बड़ा कारण ये रहता है वे लोग बुखार आने के 5 से 10 दिन बाद तक भी डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं, इसलिए सही समय पर आना जरूरी है। बीमारी छोटी हो या बड़ी हो, अगर हम सही समय पर डॉक्टर के पास पहुंचते हैं तो ठीक होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन अगर हम लेट हो जाते हैं तो ठीक होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती हैं। Dengue बीमारी में जिन लोगों को हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है उसका सबसे बड़ा कारण होता है बुखार के दौरान शरीर में पानी की कमी होना। और जब व्यक्ति एडमिट होता है उसमें प्रमुख इलाज भी यही होता है, शरीर में पानी की कमी को दूर करना। इसलिए जब हमें ये पता नहीं हो कि बुखार किस कारण से आ रहा है तो हमें ये बात ध्यान रखना है, बुखार किसी भी कारण से आ रहा हो, बुखार के दौरान शरीर में पानी की कमी नहीं होने देना है। बुखार के समय अगर हमने आराम नहीं करा है तो शरीर में पानी की कमी हो जाएगी, अगर हमने खाने पर ध्यान नहीं दिया है तो शरीर में पानी की कमी हो जाएगी, और अगर हम गलत तरीके से बुखार की दवाई गोली ले रहे हैं तो भी शरीर में पानी की कमी हो जाएगी। तो इन तीनों बातों पर ध्यान देना है, ये बात हमेशा ध्यान रखना है। बुखार में खाना खाना, पानी पीना दवाई गोलियों से ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हमें dengue बीमारी है और टाइफाइड बीमारी नहीं है तो हमारी dengue की जांच पॉजिटिव आने से पहले टाइफाइड की जांच पॉजिटिव आ सकती है, जहां पे टाइफाइड होता रहता है। हमें एक बात हमेशा ध्यान रखना है, टाइफाइड की जांच पॉजिटिव आना हमेशा टाइफाइड बीमारी को नहीं दर्शाता है। यहीं पर कई लोगों से गलती हो जाती है और वो टाइफाइड बीमारी को मानकर dengue बीमारी का इलाज नहीं कराते हैं। टाइफाइड बीमारी के लक्षण कई वायरल बुखार में भी आ सकते हैं और टाइफाइड बीमारी नहीं होने पर भी टाइफाइड की विडाल जांच जो है वो पॉजिटिव आ सकती है। तो हमें कौन सी बीमारी है इसका फैसला डॉक्टर को लेने देना है, हमें खुद इसका फैसला नहीं लेना है। कई लोग dengue बीमारी में टाइफाइड के लक्षण देखकर, टाइफाइड की जांच पॉजिटिव देख के टाइफाइड बीमारी समझ लेते हैं और अंधविश्वास वाले ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं, जिससे कई लोग गंभीर हो जाते हैं और कई लोगों की जान भी चली जाती है। तो ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। आपको जब भी बुखार आ रहा है तो डॉक्टर से ही सलाह दें। Dengue बीमारी में प्लेटलेट की मात्रा कम होने लगती है। अगर प्लेटलेट की मात्रा 1.5 लाख से नीचे हो रही है मतलब बीमारी आगे बढ़ रही है। इस जांच में अगर हमारे प्लेटलेट 1,70,000 हैं तो कई बार जांच में 1,30,000 या 40,000 आ सकते हैं। प्लेटलेट बढ़ाने की कोई भी प्रमाणित दवाई नहीं आती है।
जब हमारे शरीर में पानी की कमी दूर होती है, हमारे शरीर को सही मात्रा में खाना मिलता है, आराम मिलता है, तो हमारे शरीर में प्लेटलेट की मात्रा बढ़ने लगती है। इसलिए कोई भी अनोखी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है प्लेटलेट बढ़ाने के लिए। हमें dengue बीमारी से बचने के लिए मच्छरदानी का उपयोग करना चाहिए और जो भी तरीके होते हैं जिससे मच्छरों की जनसंख्या कम की जा सकती है उसे करना चाहिए। और जब हमें बुखार आए तो हमें शरीर में पानी की कमी नहीं होने देना है। हमें बुखार किसी भी कारण से आ रहा हो, चाहे dengue हो या कोई दूसरी बीमारी हो, हमारे शरीर में पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए बुखार के समय। Thank you.